आज इस रिपोर्ट को सुनने के बाद सभी लोगों का मन गदगद हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं हमारे भारत की। हमारे भारत में पहली बार one billion ton coal production हुआ है। इसी के साथ ही हमने जो है एक माइलस्टोन को अचीव कर लिया है, एक रिकॉर्ड बना लिया है, ऐसा रिकॉर्ड जो हमारे देश में पहली बार हुआ है। पहली बार इंडिया ने one billion ton coal production किया है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि पहली बार एक अरब टन पार हुआ कोयला उत्पादन, तोड़ा 10 साल का रिकॉर्ड। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि कोल इंडिया लिमिटेड के साथ में हमारे भारत में जितनी भी प्राइवेट कंपनी है या सिंगरेनी कॉलेज कंपनी या अलग-अलग जो सरकारी कंपनी है, उन सब ने मिल करके एक रिकॉर्ड बना दिया है। इस वर्ष यानी कि 2023-24 में एक हज़ार मिलियन टन कोल का प्रोडक्शन हुआ है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि देश में कोयला और लिग्नाइट का प्रोडक्शन वित्त वर्ष 2023-24 में पहली बार एक अरब टन के आंकड़े को पार कर गया है। यह 10 साल में सबसे अधिक है। इससे पहले जो है 93.7 करोड़ टन। यही नहीं, आठ प्रमुख उद्योगों के इंडेक्स के अनुसार फरवरी 2024 के अनुसार कोयला क्षेत्र में आठ प्रमुख उद्योगों में 11.6% की वृद्धि दर्ज की गई है। इसमें जो है कोल इंडिया लिमिटेड की अलग-अलग सब्सिडरी के साथ सिंगरेनी कॉलरीज कंपनी लिमिटेड भी शामिल है। केंद्रीय कोयला खान मंत्री जो है प्रहलाद जोशी जी ने आधिकारिक सूचना जो है ट्विटर के माध्यम से ये पोस्ट करी है। उन्होंने बताया है कि हमारे देश भारत ने पहली बार कोयला और लिग्नाइट का रिकॉर्ड बना दिया है। एक बिलियन टन कोल प्रोडक्शन इस वर्ष हुआ है। घरेलू कोयला उत्पादन बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। लगातार जो है प्राइवेट कंपनियों को कोल सेक्टर दिए जा रहे हैं। उन प्राइवेट कंपनियों की तरफ से भी अच्छा खासा प्रोडक्शन का रिकॉर्ड आया है। इसको लेकर के जो है 10 वर्षों में 70% तक कोल प्रोडक्शन बढ़ा है, ऐसा जो है हमने कोल मंत्री श्री प्रहलाद जोशी जी का कहना है। उन्होंने जो है एक ट्विटर के माध्यम से पोस्ट किया, उसमें लिखा, कोयला और लिग्नाइट उत्पादन में एक बिलियन टन का आंकड़ा पार करना भारत के लिए ऐतिहासिक मील का पत्थर है। यह एक वाइब्रेंट कोल सेक्टर की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। यह एक महत्वपूर्ण क्षेत्र में आत्मनिर्भरता की दिशा में भारत का कुल मार्ग भी सुनिश्चित करता है। आपको बता दें कि कोयला उद्योग में पिछले आठ महीनों में निरंतर दोहरे अंकों की वृद्धि हो रही है। पिछले आठ महीनों से लगातार जो है कोल प्रोडक्शन खतरनाक तरीके से बढ़ रहा था। इसी के साथ ही जो है हमने इस माइलस्टोन को प्राप्त कर लिया है। अब जो है कुछ ही समय बाद, यानी कि एक दो साल के अंतर पर ही हमें जो विदेशों से कोयला आयात करना पड़ता है उसकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, ये अभी जो है एक बड़ी खबर निकल करके आ चुकी है कि हमारे देश में 1.2 Billion Tonne यानी कि लगभग जो है 200 मिलियन टन आज हमें कोयला आयात करना पड़ रहा है। यह लगातार इसकी संख्या कम हो रही है। आने वाले समय पर ऐसा लगता है कि 1.2 या 1.3 Billion Tonne coal production करके हम एक ऐसा माइलस्टोन प्राप्त कर लेंगे जिसके बाद हमें जो है बाहर से, विदेशों से, किसी भी देश से कोयला आयात करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें और आप लोग कमेंट करके अपनी बात ज़रूर रखें। Thank you दोस्तों, thank.